क्या आप जानते हैं? पंचकूर की मशूर पिशोक माही मचली के बारे में जुजाइके में इंतहाई लसीस और मजेतार है बलूची सुपान में माही का मतलब मचली और पेश का मतलब पत्ते, खचूर के तरह के हैं कोरी माही दर्या की छोटी मचली होती है जो इसलिए इस्तवाल होती है क्यूंकि आप इसे कांटे निकाले बगेर मुकमल तौर पर खा सकते हैं बलूची स्तान में इसे पकाने का तरीका इसे मनफरित बनाता है इस खास मचली को पकाने के लिए सबसे पहले मचली के अंदरूनी अजा को निकाल कर धोकर साफ किया जाता है सफाई करने के पाद मसाले और नमक हस बिजाई का शामिल किये जाते हैं इस अमल के लिए मजारी खचूर के पत्ते इस्तमाल किये जाते हैं जिन्हें तने समेट तोड़ा जाता है पत्तों वो अच्छी तरह धूने के बाद आपके सामने चंठ सेकंड्स के लिए रखा जाता है जिससे वो नर्म और लचकदार हो जाते हैं जब पत्ते तयार हो जाते हैं तो इस पर मचलियां डाल दी जाती हैं और मखसूस तरीके से पत्तों को बात कर इसे गर्म कोईलों पर पकाया जाता है ये मचलियां सिर्फ कोईलों पर तयार होती हैं यही इसकी वजाए शोहरत है कोईलों और मचली के दर्मियान फासला 4-5 इंच होना चाहिए मचली तैयार होने के बाद आपको फिर कोईले डालना होंगे और कमस कम 30-40 मिंट इसे कोईलों पर पकाने के बाद ये खाने के लिए तैयार हो जाएगी